असलाम वालेकूम वेलकम डू मैं चैनल ट्रडिशनल स्टूडियो आज हम बनाना सिखेंगे हाफ डबल क्रोशिया यह वीडियो उन लोगों के लिए है जो बिल्कुल नियों है और कुछ सीखना चाहते हैं कोई सभी ले सकती हैं साथ हमें चाहिए क्रोशिया हुक मेरे पास है है 5.5 mm क्रोशिया हुक हमेशा आपके यान के हिसाब से होता है साथ हमें चाहिए एक कैंची एक सुई साथ स्टिच मार्कर चलिए स्टार्ट करते हैं क्रोशिया हुक की मदद से बैक साइड से हमसे चफ़ले स्लिप नॉट बनाएंगे और यह हमारी बनकी है फस्ट चेन हम टोटल पंद्रा चेन बनाएंगे यह हमारी पंद्रा चेन बन गई है यहां से हम यह हमारी फर्स चेन है यहां से हम थर्ड चेन में हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे यहां से एक दो और यह तीन हमारे पास तीन चेन टोटल आगी हो क्रोशिया हुक में और फिर से यान को पिक करेंगे और तीनों में से निकाल देंगे यह हमारा बन कहा है फर्स्ट हाफ डबल क्रोशिया फिर से हम नेक्स्ट में बनाएंगे तीन रहे हमेरे पास और तीनों में इस निकाल देंगे हैं हमारा पास जो फर्स्ट हाफ डबल क्रोशिया है यहां पर हम स्टिच मार्कर से निशान लगाएंगे यह हमारा फर्स्ट हाफ डबल क्रोशिया है इसी तरह हम सेकिंड लास तक बनाएंगे और लास चेन में भी हम हाफ डबल कोशे ही बनाएंगे कौन करेंगे हमारे पास कितने हाफ डबल कोशे होगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा थर्टीन हमारे पास यहां से हम सेकंड स्टेप स्टार्ट करेंगे यहां हम दो चेन बना लेंगे टर्न कर देंगे यहां हम फिर से हाफ डबल कोशे बनाएंगे आपको दोनों चेन पिक करनी है यहां से इसी तरह हम सेकंड लास तक हाफ डबल कोशे बनाएंगे हाफ डबल कोशे ही बनाएंगे यह अजय है यह हमारी फ्रंट साइड है और यह बैक साइड दो चेन बनाने के बाद हम फिर से टन कर लेंगे फिर से हमारी जो फर्स चेन है इसके अंदर हम हाफ डबल क्रोश्य बनाएंगे इस ही तरह हम अब इसके छे स्टेप्स बनाएंगे अब हम आ चुके हैं अपने लास्ट में यह हमारा लास्ट इच है यह हम बनाएंगे एक चेन और यहां से इसे कट कर देंगे यह हमारा बन चुका है हाफ डबल क्रोश्य बनाएंगे हुआ है तो दूस्य फोड़ झाल यह चाथ यह जिर्भा आस्ट में जिख प्रोश्य आए जिर्ट चाहिए तो इसे कंट्रियों भी रख सकते भी यहाश्य जाने से पहले इस वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर प्रस करने इन्शाला नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी तब तक के लिए अल्ला हाफिस